अगर हम हैंडब्रेक लगा के एक्सिलरेटर और दबाने लगे तो परिणाम स्वरूप हैंडब्रेक ओवरेट होके गन जाएगा या फिर इंजीन ओवरलोड करके गाड़ी ब्रेकडाउन हो जाएगी तो समस्य यह है कि कई लोग अपने जीवन में भावनाओं के हैं हैंडब्रेक को लगा के रखते हैं मैं दुखी हूँ, मैं परिशान हूँ, मैं चिन्तीथ हूँ, भविश्य का क्या होगा, मैं भविथ हूँ ऐसी भावनाएं मन में रखने से अपने शरीर और मन की वह ही हालत होती हैं जो हैंडब्रेक लगा कर गाड़ी चलाने से होती हैं महा भारत में एक छोटी सी कथा है एक बार कौरव और पांड़ो को शिक्षा देते हुए आचार्य द्रोण ने सोचा क्यों ना इनकी परिक्षा ली जाएं परिक्षा उनकी वैचारिक प्रकृती और व्यवारक्ता की थी उन्होंने दुर्यदर को अपने पास बुलाया और उसे कहा तुम नगर में से कोई भी अच्छा आद्मी ढूनके मेरे पास लेकर आओ दुर्यदर ने कहा जैसे आपके आद्मिया और वो अच्छा आद्मी की खोज में निकल पड़ा लेकिन कई नगर ढूनने के बाद भी उसे एक भी अच्छा आद्मी नहीं मिला वो खाली हाथ ही लोटाया और आचार्यदर से बोला यहां इस पूरी दुनिया में एक भी अच्छा आद्मी नहीं है सब पूरे हैं आचार्यदर आप भी पूरे हो तब आचारियन ने मुस्कुराते हुए युदिफ्टिर को अपने पास बुलाया और उसे कहा तुम नगर में से कोई भी बूरा आदमे ढूनके उसे मेरे पास लेके आओ युदिफ्टिर भी उनकी आध्या मानकर बुरे आदमी की खोज में निकल पड़े उन्होंने भी कई नगर ढूंडे कुछ दिनों तक बुरे आदमी की खोश की लेकिन में सफल नहीं रहे वो भी खाली हाधी आचारिया के पास लोटाए और उन्होंने कहा यहाँ पर तो कोई भी पूरा आदमी नहीं है सब लोग अच्छे है तब उनके शुष्यों ने गुरु द्रोणाचारिया से पूछा ऐसा क्यों हुआ युदिश्टीर को एक भी पूरा आदमी नहीं मिला और दुर्यधन को एक भी अच्छा आदमी नहीं मिला तब आच्छारिया ने कहा यथा दुरुष्टी तथा शुरुष्टी यानि कि जो जैसा होता है उसे सारे दुनिया अपने जैसे ही नजर आती है जो लोग गाड़ी चलाते हैं उन्होंने अनुभव किया होगा कि ignition switch on किया और accelerator दबाया लेकिन फिर भी गाड़ी आगे नहीं जा रही है और दबाया फिर भी गाड़ी आगे नहीं जा रही है और दबाया तब पता चला कि handbrake को disengage ही नहीं किया तो गाड़ी आगे कैसी जा आसान है positive thinking करके यानि कि मन में सकारात्मग विचार लाने से इसके लिए हमें बाहर से किसी भी चीज की आवशक्ता नहीं है ना रुपए पैसा ना बड़ा घर ना नाम ना खांदान बस अपने मन में अच्छे विचार रखो तो फिर इसमें बादा क्या है हम लोग हमेशा negative thinking करके दुखी रहती है हमें दुख देने वाली बाहर की दुनिया नहीं है बलकि हमारे खुद के विचार है एक बार एक आदमी हाथ में गंगाजी का नक्षा लेकर चल रहा होता है नक्षे में लिखा होता है गंगाजी left की जा रही है फिर आगे जाकर नक्षे में लिखा होता है कि गंगाजी right में मुड़ेगी तो वो देखता है हाँ गंगाजी भी right में ही जा रही है लेकिन आगे चलते चलते एक बोड़ ऐसा होता है आता है कि नक्षे में लिखा होता है गंगाजी right में मुड़ेगी और वो दे यह होती है तो फिर क्या फाइदा है इस खोच का सब बेकार है तो दोस्तों उसके विचारों में तुरूटी कहां है गंगा जी को नक्षे का पालन करना चाहिए या नक्षे को गंगा जी का इस बट अब्वियस नक्षे को ही गंगा जी का पालन करना चाहिए बस हमारे जीवन में भी ऐसा ही होता है हम ऐसा सोचते हैं कि ये दुनिया ये संसार हमारी खुशी के लिए बना है और इसे अपने विचरों के मुतबिक चलना चाहिए हम अपने अहंगार वश अपने आपको इस संसार का केंदरबिन्दु मानते हैं लेकिन ये सच नहीं है इस संसार का निर्मान इसलिए नहीं हुआ है कि मेरे उच्चाओं की पूर्ती हो समस्याएं तो हर एक की जीवन में है हमारा ग्लास आदा खाली है तो आदा भरा हुआ भी है अगर हम अपने ऊपर हुए इश् इस्वर ने हमें दो आखे दी है, जिससे हम बहुती खूपसूरत इंद्रधनुष्य देख सके, समुंदर के किनारे बेट कर सुर्यास्त देख सके, इस्वर ने हमें दो हाथ दिये है, दो पेर दिये है, ये भी तो उसकी कृपदृष्टी ही है, अगर हम ऐसी सोच रखेंगे तो हमें हजारों कारण मिल जाएंगे आनंदित होने के, जिससे अपनी कार्य कुशलता भी बढ़ेगी और स्वास्त भी अच्छा रहेगा, तो दोस्तों कैसा लगा आज आपको मेरा ये वीडियो, अगर अच्छा लगा हो, तो लाइक बटन क्लिक कर देना, और हाँ, सब्स